चलिए गाइज, आज हम हैंग्ड मैन की बात करने वाले हैं। हैंग्ड मैन जो कि हमारा major arcana का नंबर बारह का कार्ड है। आ, सबसे पहले इसके कीवर्ड्स देख लेते हैं। कीवर्ड्स में आ, हमें दिख रहा है यहाँ पे feeling trap, surrender, self limiting, uncertainty, lack of direction, needing release, let go and sacrifice. Hanged man के जो भी कीवर्ड्स हैं वो हमें बताते हैं कि पर्सन किसी सिचुएशन में फंसा हुआ है। हम अब पिक्चर को देखें तो पता चल रहा है कि एक पर्सन जो कि एक टांग के सहारे एक पेड़ पे लटका हुआ है, हाथ भी उसने बांधे हुए हैं और पैरों को भी क्रॉस कर रखा है। इसका मतलब ये है कि ये पर्सन अभी एक्शन लेने के मूड में नहीं है और इसने चीजों को भगवान के भरोसे छोड़ रखा है। इसको डायरेक्शन का समझ में नहीं आ रहा, इसका विजन इस टाइम पे क्लियर है, अनसर्टेन है ये चीजों को लेकर के, और ऐसा है कि जैसे ये चीजों को जाने दे रहा है, let go कर रहा है, सेक्रीफाइस कर रहा है लाइफ के अंदर, है ना, अपने आप को लिमिट कर रहा है, क्योंकि टांगों को क्रॉस करना और हाथों को क्रॉस करना बताता है कि अपने आप को लिमिट कर रहा है। ऐसा जैसे एक सिचुएशन में फंस गया हुआ है। ये वो वाली सिचुएशन होती है जैसे जब आपने बहुत सारे एफर्ट्स किए हैं लेकिन आपके कोई भी एफर्ट्स फ्रूटफुल नहीं हो रहे और इस टाइम पे आप जो है बिल्कुल थक गए हैं और आपने चीजों को छोड़ दिया है भगवान के भरोसे। अब देखेंगे तो ये बंदा ना नेगेटिव नहीं है, इसके पीछे आप देखोगे तो एक आपको सन नजर आ रहा है, जैसे आप ये इसका पॉजिटिव ऑरा है जो कि पूरा क्लीन है और इसको जो है भगवान की साइड से हेल्प प्राप्त होती है और जो इसने इस टाइम पे चीजों को छोड़ रखा है भगवान के भरोसे, तो ये ये भी बताता है कि ये भगवान में विश्वास करने वाला पर्सन है और इसको ऐसा पूरा विश्वास है कि जो भी इसकी चीजें लाइफ में होंगी वो आगे आने वाले टाइम में अच्छी हो जाएँगी। बेशक अभी चीजें इसके हिसाब से नहीं चल रही, लेकिन आगे आने वाले टाइम में सब कुछ ठीक हो जाएगा। आ, क्योंकि ये बारह नंबर की एनर्जी है तो बारह नंबर जुपिटर का होता है और बारह अगर हम राशियों की बात करें तो ये बारहवीं राशि को मानते हैं जो कि वाटर एलिमेंट है, पाइसेस राशि को दिखाता है, नॉर्थ ईस्ट इनकी डायरेक्शन होती है। आ, किसी भी सिचुएशन में अगर आपके पास कोई पर्सन आता है और पूछता है कि मेरा किसी के साथ आ, शादी होने वाली है, मेरी एंगेजमेंट हो चुकी है या मैं किसी के साथ रिलेशनशिप में जाने वाला हूँ, तो बताइए वो पर्सन किस टाइप का पर्सन है, और आपने ये वाला कार्ड ड्रॉ आउट कर लिया तो एज अ पर्सनैलिटी यहाँ पे हम क्या बताएँगे कि जो आपका पर्सन है वो देखने में एक अच्छा पर्सन है, टॉल है, उनका विटिक कॉम्प्लेक्शन होगा, गेहूं रंग जिसे आप बोलते हो वो होगा, भगवान में विश्वास करने वाला है, चीजों को लेट गो करने वाला है, सेक्रीफाइस करने वाला है लाइफ के अंदर, और वो पॉजिटिव पर्सनैलिटी है। और सेकेंडली वो नॉलेजेबल पर्सन है, उसके पास ज्ञान की कमी नहीं है। उसने स्ट्रगल लाइफ के अंदर बहुत किया है, लेकिन अभी एक सिचुएशन में आकर के उसने चीजों को थोड़ा सा लेट गो कर रखा है। तो ये एज अ पर्सनैलिटी हम उस पर्सन के ट्रेट्स बताएंगे। आ, अगर कोई पूछता है कि मेरा पर्सन मेरे बारे में क्या फील करता है और आप ये हैंग्ड मैन का कार्ड निकाल देते हैं, तो फीलिंग में भी हम सेम यही बोलेंगे कि पर्सन इस टाइम पे थोड़ा सा अपने आप को स्टक फील कर रहा है, क्योंकि उसने हाथ पीछे किए हुए हैं, है ना, उल्टा लटका हुआ है और चीजों को भगवान भरोसे छोड़ रखा है। तो इस टाइम पे जो उसकी सिचुएशन है एकदम से बंधी हुई है, कहीं पर वो फंसा हुआ है बिल्कुल से, और उसकी फीलिंग्स जो हैं एकदम से इस टाइम पे आ, कुछ मूवमेंट पे नहीं है। तो उसने अपने आप को लाइफ में चीजों को अपने आप को पीछे कर लिया है, हाथों को बांध दिया है। तो वो अभी कोई भी आ, जो बोलते हैं कि आ, एक्शन लेने के मोड मूड में नहीं है, क्योंकि वो चीजें उसके हिसाब से नहीं हो रही। लेकिन इसका मतलब ऐसा नहीं है कि वो पर्सन नेगेटिव है, नेगेटिव बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि हम यहाँ पे देख रहे हैं कि इस कार्ड में हमें ब्लैक कलर कहीं पे भी नजर नहीं आ रहा। हाँ, बस यही है कि पर्सन ने अपने हाथ बांध रखे हैं और ये काम हो चुका है एकदम से लाइफ में काम। अब देखेंगे तो इसने ब्लू कलर डाल रखा है, जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ कि ब्लू कलर कामनेस को बताता है और रेड कलर आपकी एनर्जी को बताता है। तो एनर्जी तो है इस पर्सन के अंदर आ, लेकिन क्या है कि एनर्जी अब थोड़ी सी स्टक हो गई है, क्योंकि सिचुएशन नहीं है, टाइम खराब चल रहा है इस टाइम पे। तो इस इसने चीजों को थोड़ा सा भगवान के भरोसे छोड़ दिया। तो फीलिंग्स उनके आपके मन में, आपके लिए उनके मन में फीलिंग्स पॉजिटिव है, लेकिन फिलहाल के लिए थोड़ा सा स्टक हो गए हैं, चीजों में बंद गए हुए हैं, रिश्ते को अगले मोड़ पे नहीं ले जाना चाहते। शायद बहुत सारे एफर्ट्स उन्होंने दिए हैं अपने रिलेशनशिप में, लेकिन अभी एक सिचुएशन आ गई है जहाँ पे वो अपने आप को काफी स्टक फील कर रहे हैं। तो इस तरह की उनकी फीलिंग्स है आपके लिए मन के अंदर। अगर कोई पूछता है कि हेल्थ में आ जाता है ये वाला कार्ड कि मेरे को मेरे पर्सन की हेल्थ के बारे में जानना है, तो किस तरह की उनकी हेल्थ होगी, तो हेल्थ उनकी ठीक है, पॉजिटिव हेल्थ है, लेकिन अभी हेल्थ में सिचुएशन थोड़ी सी फंसी हुई है। अगर हम रोग की बात करें, अगर हेल्थ में आपके ऐसे स्प्रेड में आता है कि बंदे को कोई हेल्थ इश्यूज हैं और हम इश्यूज देख रहे हैं कि उसको क्या इश्यूज हो सकते हैं, तो उस टाइम पे आप बोल सकते हो कि इनको लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है, इनको बीपी की प्रॉब्लम हो सकती है, या फिर इनको मोटापा भी हो सकता है, एक्सेस ज्यादा खाने से मोटापा हो सकता है, इनको पैरों की दिक्कत हो सकती है, इनको जो है राइट ईयर के अंदर भी दिक्कत हो सकती है, इनके पैरों के अंदर या पैर का जो अंगूठा होता है उसके अंदर भी प्रॉब्लम हो सकती है। ये ऐसा हमने क्यों बोला, क्योंकि जुपिटर जो है, जुपिटर की जो भी शारीरिक दिक्कतें हैं वहां पे हम बोल सकते हैं इस टाइम पे इनमें से कोई प्रॉब्लम इनको हो सकती है। अगर ये करियर के लिए आ जाता है, सपोज कोई पूछता है कि मेरे को कोई करियर चूज करना है, बताइए मेरे लिए कौन सी लाइन ठीक रहेगी जाना, किस लाइन में मुझे जाना चाहिए, मुझे कौन सा करियर चूज करना चाहिए, तो प्रोफेशन के लिए आप बोल सकते हो कि आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम कर सकते हैं, या फिर आप एनजीओ में अगर चले जाते हैं तो भी आपके लिए बहुत अच्छा होगा, क्योंकि ये ट्वेल्व हाउस के जितने भी काम हैं और जुपिटर से रिलेटेड वो आप बोल सकते हो, आप टीचिंग में जा सकते हो, आप जैसे एक स्पिरिचुअल हीलर्स होते हैं ना, स्पिरिचुअल ट्रेनर्स हो सकते हैं, आप वो भी बन सकते हो बहुत अच्छे। इसके साथ अगर आप फॉरेन कंट्री से रिलेटेड कोई भी काम करते हैं, आप एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हैं या कोई भी और काम करते हैं तो वो आप कर सकते हैं। और इसके साथ आप जैसे क्योंकि इसने टांगे जो हैं इसकी उल्टी और पैर इसके बिल्कुल बंधे हुए हैं, तो पैरों से रिलेटेड जो कोई भी काम होता है ना वो आप कर सकते हो, जैसे डांसिंग वगैरह उस फील्ड में आप जा सकते हो। और क्योंकि ये जुपिटर की एनर्जी है तो ऐसे लोग थोड़े क्रिएटिव होते हैं, इनका दिमाग बहुत चलता है, नॉलेज होती है इनको। तो आप कहीं आ, क्यों, और हम देख रहे हैं कि उसकी जो इमेजिनेशन है ना, इमेजिनेशन काफी हाई लग रही है क्योंकि पीछे उसका ऑरा काफी क्लीन है, तो आप क्रिएटिव राइटर भी बन सकते हैं। अगर आपका कुछ कहीं पर भी इंटरेस्ट है, आर्टिस्टिक फील्ड में जाने का कोई इंटरेस्ट है तो उसमें आप बहुत अच्छा करेंगे। स्पिरिचुअल हीलर आप बहुत अच्छे बन सकते हैं, आप टीचर बहुत अच्छे बन सकते हैं, आप बिजनेस के अंदर जाना चाहते हैं तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट का बिजनेस बहुत अच्छा कर सकते हैं, और इस तरह के कामों में आप जा सकते हैं। इनमें से कोई भी प्रोफेशन आप चूज कर लीजिए। अगर ये कार्ड कहीं पर भी प्रॉब्लम में आ जाता है, लाइक कोई पूछता है कि मेरे को आ, हमारी लाइफ में काफी सारी प्रॉब्लम्स चल रही हैं लेकिन उन प्रॉब्लम्स का रीजन मुझे समझ नहीं आ रहा है, तो आपने ये कार्ड को रीजन में निकाल दिया। तो रीजन में हमें क्या बोलना है कि आ, आप जो भी प्रॉब्लम्स आपकी लाइफ के अंदर हो रही हैं वो इस टाइम पे जो भी इश्यूज हो रहे हैं अभी वो स्टक रहेंगे, उनके ऊपर कुछ भी काम नहीं होगा। आ, क्यों? क्योंकि वो ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि आपका जो विजन था वो क्लियर नहीं था, आपकी थिंकिंग जो है एकदम से स्टक हो गई थी, आप चीजों को दूसरे नजरिए से देख नहीं पाए थे, जहां पर एक्शन लेने की जरूरत थी आपने एक्शन नहीं लिया था और आपने चीजों को let go कर दिया था। जो टाइम था लाइक रिलेशनशिप पे वर्क करने का, उसमें कुछ एफर्ट्स डालने का, तो आपने अपने आप को पीछे कर लिया था, हाथ अपने बांध लिए थे, आपने रिलेशनशिप में कुछ भी अपनी साइड से एफर्ट्स नहीं डाले और इस तरह से जो चीजें आपको करनी चाहिए तो वो आपने भगवान भरोसे छोड़ दी, और जब एक्शन लेने का टाइम था तो आपने एक्शन नहीं नहीं लिया इस टाइम, इसी कारण से आपके रिश्ते में इस टाइम पे प्रॉब्लम इतनी सारी आ गई है। अगर कोई पूछता है कि अब मुझे क्या करना चाहिए, गाइडेंस में क्या बोलेंगे, तो गाइडेंस में है कि आपको इस टाइम पे, अब इस टाइम पे आपको थोड़ा सा जल्दी नहीं करनी है, आपको थोड़ा वेट करना है। अब आपको चीजों को थोड़ा सा होल्ड पे रखना है, क्योंकि चीजें क्या काफी खराब हो चुकी हैं, है ना। अब देखो, अब हमने रीजन में भी पढ़ा और गाइडेंस में आपको बता रही हूँ, ऐसा तो है नहीं कि सेम प्रॉब्लम के लिए वही कार्ड रीजन में आएगा वही प्रॉब्लम में आएगा, सॉरी वही कार्ड रीजन में आएगा वही ऑब्स्टेकल गाइडेंस में आएगा, तो अलग अलग कार्ड्स आते हैं। हो सकता है कि आपके बाकी कार्ड्स किसी और सिचुएशन के लिए अलग आए हैं, यहाँ पे आप गाइडेंस दे रहे हैं, तो गाइडेंस में हमें क्या बोलना है कि आपको जल्दी नहीं करनी, आपको चीजों को थोड़ा टाइम देना है, आपको वेट करना है और आपको सरेंडर करना है। लाइक आपको अपना थोड़ा विजन क्लियर करना है। हो सकता है कि आपने काफी जिद पकड़ रखी थी चीजों के लिए, लेकिन अब वो जिद का टाइम नहीं है, आपको अपने हाथ बांधने होंगे, अपने चीजों को अपने आप को थोड़ा सा भगवान भरोसे छोड़ना होगा, सेक्रीफाइसेस करने होंगे, आपको अपने आप को सरेंडर करना होगा, तभी चीजें ठीक होंगी, अदरवाइज चीजें ठीक नहीं होंगी। तो किसी भी सिचुएशन में, जैसे मैंने अभी आपको अलग-अलग एस्पेक्ट्स बताए हैं, इन सभी एस्पेक्ट्स में किसी भी सिचुएशन में अगर कार्ड आ जाता है, अगर पास्ट में आया था तो पास्ट में वो सिचुएशन इस टाइम पे ऐसी हुई थी, पास्ट में आपने ये चीजें नहीं की थी, आपको एक्शन लेने की जरूरत थी, आपने नहीं लिया था रिलेशनशिप के लिए एक्शन, आपने भगवान भरोसे चीजें छोड़ दी थी, उस टाइम पे आपको एक्शन लेना चाहिए था। लेकिन अगर वही कार्ड, कार्ड फ्यूचर के लिए आ जाता है तो आपको एक्शन इस टाइम पे आपको एक्शन नहीं लेना चाहिए। क्यों? क्योंकि उसने हाथ बांध रखे हैं, तो नहीं लेना चाहिए। आपको चीजों को थोड़ा भगवान भरोसे छोड़ना चाहिए, आपको सरेंडर करना चाहिए, आपको जिद छोड़नी चाहिए। तो ऐसी चीजें करनी चाहिए, अपना थोड़ा विजन क्लियर करना चाहिए। आपको जो चीजों को जिस प्रोस्पेक्ट से आप देख रहे हैं, आपको अपना नजरिया बदलना होगा, आपको अपना विजन क्लियर करना होगा। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपकी चीजें थोड़ी सी सुधर सकती हैं, अदरवाइज नहीं। तो अगर प्रेजेंट में आ रहा है तो इस टाइम पे ये हमें हैंग्ड मैन की सिचुएशन लग रही है, चाहे वो आपके रिश्ते हैं, चाहे वो आपके बिजनेस है, आपका करियर है, कोई भी आपका सेक्टर है, उसमें हमें प्रॉब्लम दिख रही है। इस टाइम पे चीजें रुकी हुई हैं, आपने एफर्ट्स करके अपने साइड से चीजों को अभी भगवान भरोसे छोड़ दिया, आप एफर्ट्स नहीं कर रहे हैं अब, और इस टाइम पे स्टक सिचुएशन है और इस टाइम पे ये किसी भी तरह की मूवमेंट हमें नहीं दिखाई दे रही और आप थक चुके हैं, आप हार चुके हैं ये सब करके, अपने एफर्ट्स देके आप थक चुके हैं, अब आपके आपने चीजों को लेट गो कर दिया। तो इस तरह से एक कार्ड को हमें अलग-अलग सिचुएशंस में पढ़ना होता है और हमें उसके उसी हिसाब से आंसर करना होता है। अगर आप रिवर्स रीडिंग करते हैं तो आप जब भी कार्ड्स मैंने आपको भेज दिए हैं तो इन कार्ड्स पे रिवर्स मीनिंग्स भी लिखे हुए हैं, अपराइट मीनिंग्स भी लिखे हुए हैं, तो आप उसी तरीके से जैसे मैंने पूरी सिचुएशन बताई, सीधे कार्ड्स सीधे मीनिंग्स को और उल्टे मीनिंग्स को आपको इस तरह से अपनी रीडिंग्स में एड ऑन करना है और अपनी रीडिंग्स देनी है। अगर कोई पूछता है कि मेरा काम कब तक हो जाएगा, जैसे मैंने आपको बताया था कि major arcana के कार्ड जब भी आते हैं तो उस कार्ड की जो भी प्रॉब्लम होती है उसके उसको हमें बोलना होता है कि ये चीज को जब आप इग्नोर करेंगे, रिमूव करेंगे, तब आपका काम होगा। अब यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं कि वो सिचुएशन स्टक है, है ना, तो यहाँ पे अभी आपका काम जो है, वर्क है, वो स्टक है। आपको पेशेंस रखना होगा, आपको वेट करनी होगी, आपको चीजों को अभी भगवान भरोसे छोड़ना होगा, क्योंकि आपने जितने एफर्ट्स देने थे वो दे दिए, अभी आपकी नहीं चली तो आप थोड़ा सा रुक जाइए, वेट कीजिए। आने वाले टाइम के अंदर आप जब आपका विजन क्लियर होगा, जब आप अपना नजरिया बदलेंगे तो आपकी चीजों में कुछ मूवमेंट्स होंगी। तो इस तरह से आप, बाकी मैंने आपको डेट्स वगैरह दे रखी हैं, आपको पीडीएफ मिल गई थी, डेट्स को कैसे लगाना है वो सब आप जो है जब हमारा टाइमिंग वाला आएगा आ, हमारा जो चैप्टर, उसके अंदर हम अच्छे से इसको क्लियर करेंगे। चलिए अभी नेक्स्ट देखते हैं।